नमस्कार छात्रों, आज हम हिंदी उपयोजित लेखन में हिंदी निबंध लेखन यह एक महत्वपूर्ण भाग देखने जा रहे हैं। निबंध का शाब्दिक अर्थ होता है सुसंगठित अथवा सुव्यवस्थित रूप में बंधा हुआ। मतलब निबंध का जो भी विषय है, उस विषय को उसमें जो कही जाने वाली बातें हैं, उन बातों को सुव्यवस्थित तरीके से आपको निबंध में लिखना होता है। निबंध लेखन एक कला है। निबंध में रोचकता और सजीवता पाई जाती है। निबंध में किसी विषय का प्रतिपादन अधिक स्वतंत्र पूर्वक और विशेष अपनेपन और सजीवता के साथ किया जाता है। निबंध की कुछ मार्गदर्शक या विशेष तत्व पाए जाते हैं। उसमें मुख्यतः निबंध में जो विषय दिया जाता है, उस विषय में एक सूत्रता होनी बहुत आवश्यक होती है। निबंध लिखते वक्त उस निबंध में व्यक्तित्व का प्रतिबिंबित होना बहुत आवश्यक है। साथ ही आत्मीयता और कलात्मकता यह निबंध के कुछ महत्वपूर्ण तत्व माने जाते हैं। इन तत्वों के आधार पर निबंध की रचना की जाती है। अब हम निबंध की आवश्यक बातें जो है वो देखेंगे। किसी भी निबंध में हम तीन भागों में उसका वर्णन करते हैं या वो निबंध को लिखते हैं। उसमें प्रथम होती है प्रारंभ। कोई भी निबंध उसका उचित विषय अनुसार प्रारंभ करना, उसकी शुरुआत करना या उसकी प्रस्तावना करना बहुत आवश्यक होता है। उसके बाद मध्य भाग में विषय विस्तार होता है। मतलब निबंध जिस विषय में दिया गया है या जिस विषय को हमने वहाँ पर हमें बताना है, उसकी पक्ष विपक्ष अच्छी बुरी बातों का विस्तृत वर्णन हमें उस निबंध के मध्य भाग में करना है। और अंत में आता है समापन। किसी भी निबंध का आशादायी समापन करना उचित माना जाता है। हम किसी भी विषय को किस प्रकार से उसका अंत, उसका समापन करते हैं, ये बहुत ही महत्वपूर्ण होता है।
दूसरी बात है विषयानुसार भाषा का प्रयोग। निबंध का विषय क्या है, उस विषय के अनुसार हमें कौन सी भाषा इस्तेमाल करनी है, ये महत्वपूर्ण बन जाता है। अगर हम ग्रामीण भाषा या ग्रामीण विषय है या देहातों का विषय है तो उन लोगों की भाषा, उन लोगों के शब्द वहाँ पर आते हैं। तीसरा, तीसरी बात यह है कि हमारी भाषा प्रवाही, रोचक और मुहावरे, मुहावरेदार होनी चाहिए, क्योंकि निबंध में जब हम लिखते समय किस प्रकार से लिखते हैं, उसमें हम उस भाषा को किस तरह से प्रवाही बनाते हैं, एक मुद्दे से लेकर दूसरे मुद्दे तक हम किस प्रकार से जाते हैं, ये भी महत्वपूर्ण बात होती है। साथ ही मुहावरों में कहावतें हो, सुवचन हो, वहाँ पर आवश्यकता अनुसार और आवश्यक कहावतें या सुवचनों का इस्तेमाल करना, प्रयोग करना उचित होता है। इस कहावतें सु, सुविचार हो या सुवचन हो या मुहावरे हो, इनका इस्तेमाल विषय के अनुसार करना बहुत ज़रूरी है। साथ ही आवश्यक बात यह है कि हमारे निबंध की जो भाषा है या हमारे निबंध का जो लेखन है, वो लिखते समय शब्द शुद्ध और सुवाच्य होने बहुत ज़रूरी है। और कुछ आवश्यक बातें, हमें विषय के अनुसार जो बातें कहनी है वो हमारे विचार स्पष्ट होने बहुत ज़रूरी है। हमें जो भी कहना है वो स्पष्ट रूप में हमें कहना होगा और हमारे विचारों में एक क्रमबद्धता होनी ज़रूरी है। प्रारंभ आकर्षक होना चाहिए और वो जिज्ञासा को बढ़ाने वाला होना चाहिए। मध्य भाग में मुख्य विषय का स्पष्टीकरण होना चाहिए। मध्य भाग में अगर एक नीरसता आ जाती है तो निबंध आगे पढ़ना यह और निराश नीरसतापूर्ण बन जाता है। इसलिए मध्य भाग जो है वो सजीव होना बहुत ज़रूरी है। समापन विषय से संबंधित सुसंगत, उचित सार्थक विचार तक ले जाने वाला होना चाहिए। मतलब जब हम निबंध का अंत करते हैं, निबंध का समापन करते हैं, तो उससे हमें कुछ विचार, कुछ बातें उससे मिलनी चाहिए। वो हमें कुछ विषयों का बोध कराने वाला होना बहुत आवश्यक है।
अब हम निबंध के पाँच प्रकार जो माने जाते हैं, वैसे तो निबंध के कुल 16 से 17 प्रकार भी है, मगर दसवीं तक छात्रों को कुछ मुख्यतः पाँच प्रकार अध्ययन के लिए होते हैं। उसमें पहला प्रकार है वैचारिक निबंध। इस निबंध में हमारे विचारों को बहुत महत्व दिया जाता है। उदाहरण के तौर पर देखेंगे कि विज्ञान के चमत्कार। हमारे विचार यहाँ पर विज्ञान के बारे में, विज्ञान से होने वाले फ़ायदों के बारे में, विज्ञान से होने वाले नुकसान के बारे में और विज्ञान से हमें किस प्रकार से इन दोनों में समन्वय साधना है, ये हमारे विचार यहाँ पर महत्वपूर्ण होते हैं। दूसरा प्रकार है वर्णनात्मक निबंध। इस निबंध में हम एक विशिष्ट विषय के बारे में हम वर्णन करते हैं, जैसे कि नदी के दो, नदी किनारे दो घंटे। यहाँ पर हम नदी के किनारे दो घंटे, उन दो घंटों में हमने क्या देखा, हमने क्या अनुभव किया, इसका विस्तृत वर्णन हमें उस निबंध में करना होता है। चरित्रात्मक निबंध ये निबंध के प्रकार का तीसरा प्रकार है। उदाहरण, मेरा प्रिय खिलाड़ी। ये एक ऐसा निबंध का प्रकार है जिसमें हमें हमारे ज्ञान को उचित तरीके से यहाँ पर दर्शाना होता है, क्योंकि यहाँ पर हम किसी विषय के बारे में या किसी इंसान के बारे में या किसी महापुरुष के बारे में जब बात करते हैं, निबंध में लिखते हैं, तो हमारे लिखने में कोई गलती न हो, इसे हमें बहुत सावधानी बरतनी पड़ती है। चौथा प्रकार है कल्पनात्मक निबंध। यहाँ पर अगर मोबाइल न होता, यदि मोबाइल न होता तो तो क्या हो सकता है, इसके बारे में हम कल्पना कर सकते हैं और ये छात्रों के सोच को बढ़ावा देने वाला ये विषय है। यहाँ पर उसके ज्ञान के साथ साथ उनकी अंदर की कल्पनात्मकता को बढ़ावा देना, उसको जागृत करना, उसको विकसित करना, ये मुख्य उद्देश्य होता है। निबंध के प्रकार में पांचवा प्रकार है आत्मकथनात्मक निबंध।
यहाँ पर उदाहरण के तौर पर हम फटी पुस्तक की आत्मकथा इस निबंध का उदाहरण लेंगे। बाकी चार प्रकारों से ये निबंध का प्रकार एक अलग है। इसमें निबंध लिखते वक्त हमें कौन-कौन से बदलाव या कौन-कौन सा फर्क होता है, ये हम आगे देखेंगे। वैसे तो चार प्रकार जो है, वैचारिक, वर्णनात्मक, चरित्रात्मक, कल्पनात्मक, इन निबंधों को लिखते समय हमें कुछ आवश्यक बातों को ध्यान देना ज़रूरी होता है। जैसे विषय में संबंधित विचारों को प्रधानता देनी पड़ती है। वो विषय कौन सा है निबंध का, उस हिसाब से हमें हमारे विषय के विचारों को बदलना पड़ता है, उसमें प्रधानता देनी पड़ती है। महत्वपूर्ण कौन सा विषय है उस हिसाब से हमें लिखना पड़ता है। वैचारिक निबंध में विशेषता विचार महत्वपूर्ण होते हैं, तो वर्णनात्मक विषय में उस जगह का, उस स्थिति का, विषय का वर्णन महत्वपूर्ण होता है। चरित्रात्मक निबंध में जीवन प्रवास, मतलब किसी थोर पुरुष का जीवन प्रवास कैसा था, उसकी जीवनी कैसी थी, उस पर प्रकाश डाला जाता है। कल्पनात्मक निबंध में विषय कल्पना ये बहुत महत्वपूर्ण होती है कि किस विषय में हमें उचित अनुचित बातों के बारे में हमें कल्पना करनी पड़ती है। विषय में पक्ष और विपक्ष इन दोनों को लिखना महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि इन चारों निबंध के प्रकार में सबसे महत्वपूर्ण होता है कि उस विषय के कुछ अच्छे पहलू हो या उस विषय के कुछ बुरे पहलू हो। तो इन दोनों के बारे में स्पष्टीकरण करते हुए अंत में हमें इन दोनों से कुछ अच्छी बातें लेकर हमें किस प्रकार से उन दोनों में अच्छे या बुरे बातों में समन्वय साधना है, ये महत्वपूर्ण बातें हमें इस विषय में या इन चार प्रकार में लिखनी पड़ती है। ये लिखते वक्त शब्द संपदा और विचारों की संपन्नता होना बहुत आवश्यक है। अगर आपको उस विषय का ज्ञान न हो, उस विषय के बारे में अगर कुछ भी पता न हो, तो आप निबंध नहीं लिख सकते हो।
आखिरी जो पांचवा प्रकार जो मैंने पहले कहा कि मैं आगे इसके बारे में अधिक आपको जानकारी दूँगा, तो वो इस प्रकार से है कि आत्मकथनात्मक निबंध लिखते समय हमें इन बातों पर ध्यान देना बहुत आवश्यक है, क्योंकि बाकी विषयों के बारे में हम एक तटस्थ तौर पर बातें बोल सकते हैं, मगर आत्मकथनात्मक निबंध में हमें आत्मकथन अर्थात एक तरह का परकाया प्रवेश, मतलब उस जगह पर आप हो, यह समझकर आपको खुद को जो कुछ अनुभव महसूस होता है उस अनुभवों को, उन बातों को आपको निबंध में लिखना होता है। मतलब किसी वस्तु, प्राणी, पक्षी, व्यक्ति या वनस्पति की जगह खुद को स्थापित करना होता है और महसूस करना होता है उसकी तकलीफ, उसके मन के विचार, और वो आपको लिखना पड़ता है। उसमें आप खुद लिख रहे हो, अपने खुद के विचार लिख रहे हो, खुद के अनुभव लिख रहे हो, और इसीलिए यह निबंध प्रथम पुरुष में आपको लिखना होगा। इसकी भाषा जो है वो प्रथम पुरुष में होती है और एक वचन में होती है, मतलब मैं से इस निबंध की शुरुआत होती है। प्रारंभ में आपको उस विषय तक ले जाने के लिए उचित प्रस्तावना, घटना या प्रसंग का सहारा लेकर हमें उस निबंध के विषय तक पहुंचना।
उदाहरण के तौर पर हम यह कल्पनात्मक निबंध यदि किताबें न होती इसके विषय में चर्चा करेंगे। जिस प्रकार से हमने देखा कि निबंध में मुख्यतः तीन भाग हम मानते हैं, पहला है प्रारंभ, दूसरा मध्य भाग और तीसरा निबंध का समापन। पहले भाग में जब हम कोई कल्पनात्मक निबंध लिखते हैं तो उस कल्पना तक पहुँचने के लिए हमें यथायोग्य प्रसंग लिखकर उस कल्पना के विषय तक हमें पहुँचना होता है और इसीलिए इस निबंध में उस विषय तक पहुँचने के लिए कोई प्रसंग या कोई बात या कोई विषय की चर्चा शुरुआत में हमें करनी होगी और तब जाके यदि किताबें न होती तो क्या हो सकता था, इन किताबों के विषय तक हम पहुँच सकते हैं। इसमें दूसरा मध्य भाग में बात हम कहते हैं या जिसको स्पष्ट करते हैं कि किताबें न होती तो कितना अच्छा होता, मतलब किताबें पसंद क्यों नहीं है। अगर किताबें नहीं होती तो हम क्या-क्या कर सकते थे या कर सकते हैं, इस विषय में हम चर्चा करते हैं निबंध के मध्य भाग में। साथ ही दूसरी बात की चर्चा हम करते हैं कि किताबें न हो तो क्या होगा, उससे हमें क्या फ़ायदे होंगे, उससे हमें किस प्रकार से हम खेल सकते हैं, किस प्रकार से पढ़ाई के या पढ़ने के बारे में हम उसके अलावा खेलने में ज़्यादा ध्यान दे सकते हैं या हमारी पसंद की बातें हम क्या-क्या कर सकते हैं, इन बातों के बारे में आपको विवरण देना होगा। किताबों के फ़ायदे और आवश्यकताएं, मतलब किताबें नहीं हो तो कितना अच्छा होगा, मगर फिर भी उनके होने से किताबों से हमें क्या फ़ायदा होता है और किताबें हमारे जीवन में किस प्रकार से आवश्यक है, इन बातों का विवरण स्पष्टीकरण आपको निबंध के मध्य भाग में देना होगा या आपको देना है। आखिर में हम निबंध का समापन करते हैं। तो हमेशा एक बात याद रखिए कि यथायोग्य प्रसंग से आप निबंध की शुरुआत करते हैं। मध्य भाग में उस विषय के पक्ष में और उस विषय के विपक्ष में आप चर्चा करते हो, मगर अंत में हमें इन दोनों का मिलाप करना है। मतलब किसी भी विषय की अच्छी बातें और उसकी बुरी बातें। तो किताबों से अगर किताबें ही ना हो तो हमें कितनी खुशी होगी, मगर किताबें हैं तो उसके कितने फ़ायदे हैं, इन दोनों में हमें मेल दिखाना है और हमारे जीवन में किताबों का महत्व बताते हुए इस निबंध का हमें समापन करना है। तो इस तरह से छात्रों, आपको ये निबंध जो किता यदि किताबें न होती, इस विषय में हमने चर्चा की, तो इन मुद्दों को आधार में रखते हुए आपको इस निबंध में इस निबंध को लिखना है। और साथ ही आपको एक दूसरा और एक गृह कार्य है, वो गृह कार्य है सेल्फी सही या गलत।
दो से ढाई पन्नों में ये दोनों भी निबंध आपको लिखने हैं। पहला निबंध है यदि किताबें न होती और दूसरा निबंध है सेल्फी सही या गलत। इसमें भी आपको यह एक वैचारिक प्रकार का निबंध है। उसमें आपको आजकल के मोबाइल युग में जब चाहे आज के नौजवान हो या हर कोई मोबाइल से सेल्फी लेने में उन्हें बहुत खुशी होती है। तो क्या सेल्फी लेना सही है? अगर वो सही है तो वो किस तरह से सही है? अगर वो गलत है तो क्यों गलत है? इन दोनों के मतलब सेल्फी के पक्ष में और सेल्फी के विषय विपक्ष में दोनों में आपके विचार आपको इस निबंध के माध्यम से लिखने हैं। और अंत में जैसे मैंने आपके, आपको कहा कि समापन करते वक्त सेल्फी सही या सेल्फी गलत, इन दोनों का आपको समन्वय यहाँ पर करते हुए आपको इस निबंध का समापन करना है। तो इस प्रकार से छात्रों, आज हमने उपयोजित लेखन में निबंध लेखन यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण ऐसा जो विषय है उसका आज हमने अध्ययन किया। साथ ही निबंध के जो प्रकार है पांच, उसके बारे में भी हमने अध्ययन किया, उसके बारे में जानकारी हासिल की। और साथ ही साथ यदि किताबें न होती और सेल्फी सही या गलत, इन दो निबंधों का हम लोगों ने वर्णन या उसका स्पष्टीकरण देखा। तो आपको ये दोनों निबंध अपने कॉपी में लिखने हैं और लिखकर व्हाट्सएप के ग्रुप में आपको उन निबंधों को सेंड करना है। धन्यवाद।